Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं tamatar ka achar. इस तरीके की और इजी रेसिपीज के लिए आप प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। ये हमने कुछ टमाटर लिए हैं जिसे हमने अच्छे से धो लिया है। ये मीडियम साइज़ का टमाटर है, आप देख सकते हैं। इस टमाटर को हमने चाकू से चार भागों में काट दिया है, आप देख सकते हैं किस तरीके से। ज़्यादा छोटा या बड़ा नहीं रखना है, चार भाग में हमें काट कर अलग अलग कर लेना है। इसी तरीके से एक एक कर हमें सारे टमाटर को काट लेना है। देख सकते हैं मैंने ऑलमोस्ट आधा केजी टमाटर को काट लिया है। इस तरीके से सबको एक प्लेट में रख लेना है। अब हमें इसे धूप में रख देना है तीन से चार घंटे के लिए, ज़्यादा देर के लिए नहीं रखना है। ये देखिए, तीन से चार घंटे के बाद ये टमाटर कुछ इस तरीके से हो जाएगा, बहुत ज़्यादा सूखा नहीं है। अब हम एक बड़े से बोल में इन सारे टमाटर को रख लेंगे। देख सकते हैं सूखने के बाद टमाटर बिल्कुल थोड़ा सा हो गया है। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच कलौंजी डालेंगे, एक चौथाई चम्मच अजवाइन, एक चौथाई चम्मच सौंफ, आधे चम्मच हल्दी पाउडर, आधे चम्मच जीरा पाउडर, आधे चम्मच मेथी पाउडर, आधे चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच भरकर ये है सरसों का पाउडर जिसे हमने घर पे पीस लिया है सरसों को, धनिया पाउडर एक चम्मच, कश्मीरी मिर्च पाउडर आधे चम्मच, नमक एक चम्मच, एज पर टेस्ट आप डाल सकते हैं।
सरसों तेल दो चम्मच हमने डाला है। अब इन सारे को अच्छे से मिक्स कर देना है। ये आप देख सकते हैं कलर कितना बढ़िया आ रहा है इसका। ये आप देख सकते हैं हमने मिक्स कर लिया है। बिल्कुल अचार कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। इस तरीके से अचार एक बार ज़रूर आप अपने घर पे बनाइए, काफ़ी टेस्टी होता है ये खाने में।
नहैलू त गर्मी लगतो त फेर से नहा लीह। गैया दुहवा लीह, ओकर बाद नहा लीह।
अब इसे हमें एक बाउल में या फिर आप चाहें तो जार में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और इसे तीन से चार दिन तक धूप में रखकर ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। एक चीज़ और इसमें ध्यान देना है कि जो भी इसमें मसाले हैं उसे हमने पहले भून लिया था, भूनने के बाद हमने पीसा था। ये देखिए tamatar ka achar बिल्कुल रेडी है।